Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ matarpaneer की रेसिपी। इसके लिए मैंने यहाँ पे सात आठ काजू और दो टेबलस्पून मगज़ के दानों को 10-15 मिनट भिगो लिया था। अब मैं इसे मिक्सर में डालकर इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लूँगी। यहाँ पर मैंने छः सात टमाटर काट लिए हैं, इनको भी मैं पीस लूँगी। तो इसे हम मिक्सर में डाल देते हैं और इसका भी एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे टमाटर का पेस्ट भी रेडी है। यहाँ पर मैंने एक कप हरे मटर को छील कर रखा है। यहाँ पर मैं 200 ग्राम panneer ले ली हूँ। तो अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें हम चार टेबलस्पून तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें एक टीस्पून जीरा डालेंगे। अब हम इसमें दो लौंग के दाने डालेंगे। अब हम इसमें एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसे हम एक दो मिनट तक भून लेंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छे से भूनने के बाद अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को भी हम दो तीन मिनट तक भून लेंगे जब तक कि इसका रंग सुनहरा ना हो जाए। प्याज को भूनने के बाद अब हम इसमें दो हरी मिर्च डालेंगे। अब हम इसमें तैयार किया हुआ टमाटर का पेस्ट को डाल देंगे। टमाटर के पेस्ट को डालने के बाद हम इसे दो चार मिनट तक अच्छे से भून लेंगे ताकि टमाटर का कच्चापन चला जाए। टमाटर को अच्छे से भूनने के बाद अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। एक टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून धनिया का पाउडर डालेंगे। अब हम इन सारे मसाले को अच्छे से मिला लेंगे और इसे दो मिनट तक ढक कर पका लेंगे। दो मिनट ढक के पकाने के बाद इसमें मैं हाफ टी स्पून panneer मसाला डालूँगी और इसे मैं अच्छे से मिला लूँगी। अब मैं इसमें तैयार किया हुआ काजू और मगज़ के पेस्ट को डाल दूँगी। इसके बाद मैं इसमें ताज़े हरे मटर को डालूँगी।
अब मैं इसमें हाफ़ कप मलाई वाला दूध डालूँगी। इससे हमारे matarpaneer का स्वाद और भी इन्हेंस हो जाएगा और यह खाने में बहुत ही लाजवाब बनेगा। तो अब हम इसे अच्छे से मिलाकर थोड़ी देर तक पका लेंगे। अब हम इसमें panneer को डालेंगे। panneer डालने के बाद हम इसमें एक टेबलस्पून चीनी डालेंगे। चीनी डालने से इस सब्ज़ी का रंग और भी निखर कर आएगा। तो अब हम इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम इसे 10 मिनट तक ढककर पका लेंगे। अब हम ढक्कन को हटा लेते हैं और इसमें हम हाफ़ टी स्पून गरम मसाला डालेंगे और कटी हुई हरी धनिया के पत्ते डालेंगे। अब हम इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें बस दो मिनट तक ढककर इसे पका लेंगे ताकि धनिया पत्ता की खुशबू पूरे सब्ज़ी में फैल जाए। तो ढक्कन को हटा लेते हैं। ये देखिए, हमारे matarpaneer बनकर बिल्कुल तैयार है। इसका रंग भी काफ़ी सुंदर आया है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर लेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। गर्मा गर्म matarpaneer को आप चावल, पूड़ी या रोटी के साथ भी खा सकते हैं। ये आपको खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो अगर आपको मेरी video पसंद आई हो तो मेरे चैनल पे subscribe कीजिए, मेरे video को लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट में मुझे ये बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और मुझे Instagram में भी ज़रूर फॉलो कीजिए। Thanks for watching.